Hey cricket fans, welcome and welcome back to the channel. नवाबों के शहर Lucknow में जहां पे शुरुआत में लग रहा था कि शायद मैच ना हो, क्योंकि प्रेडिक्शन ऐसी थी कि बारिश जो है वो हर पंद्रह बीस से पंद्रह से बीस मिनट के बाद जो है वो हो रही थी, पर वहां पे हुआ एक मैच जो कि लास्ट में जाके काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया, जहां पे लग रहा था कि शायद इंडिया जो है वो ये मैच को जीत सकता है। आ, करते हैं रिव्यू इस मैच में India versus South Africa first T first ODI, जो कि South Africa ने जीता है नौ रन से। आ, दिखने में हमें रन ये हैं जो हैं वो थोड़े से कम लग रहे हैं, बट मैच जो है वो थोड़ी अगर हम देखें तो शायद जो है वो बहुत पर अगर हम देखें तो मैच जो है वो थोड़ा जल्दी जो है वो ख़त्म हो गया था। आ, आ, करते हैं रिव्यू स्टार्ट। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं Team India की, तो Team India ने टॉस जीत के पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। बट अगर मैं Team India की स्क्वाड्स अगर आपको दिखाऊं तो शिखर धवन, शुभमन गिल, ऋतुराज गायकवाड़, Shreyas Iyer, ईशान किशन, Sanju Samson, Shardul Thakur, Kuldeep Yadav, रवि बिश्नोई, मोहम्मद सिराज और आवेश खान। टीम के पास अगर हम देखें तो रजत पाटीदार या और भी प्लेयर्स थे जिन जो कि अगर हम देखें तो वो नीचे या तो स्पिन में बैटिंग में थोड़ी सी डेप्थ दे सकते थे, जैसे कि अगर हम देखें तो शाहबाज को, या फिर अगर हम देखें रजत पाटीदार को जो कि एक मिडिल ऑर्डर बैट्समैन है, तीन या चार पे जो है वो अच्छे ढंग से खेल सकते थे। बट Team India ने जो है वो अगर हम देखें तो बाय रेपुटेशन गए हैं। अगर हम देखें तो क्योंकि अगर आप देखें तो दो ओपनर्स तो थे, थे ऋतुराज गायकवाड़ ओपन करते हैं, देन उसके बाद ईशान किशन ओपन करते हैं फ्रेंचाइज के लिए, Sanju Samson भी ओपन करते हैं। तो ऑलमोस्ट अगर हम देखें तो पांच ओपन पांच ओपनर्स के साथ जो है वो Team India जो है वो खेली है। तो Shreyas Iyer को जो है वो नंबर तीन पे खिलाया जा सकता था, क्योंकि Shreyas Iyer जब भी विराट कोहली की एब्सेंस में नंबर तीन पे खेले हैं तो उन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, तो उनको जो है वो चार पे की जगह तीन पे खिलाया जा सकता था। ऋतुराज गायकवाड़ क्योंकि अब अपनी पोजीशन पे तो खेल ही नहीं रहे हैं, तो वहाँ पे जो है वो फोर्थ पोजीशन पे जो है वो खेल सकते थे। तो यहाँ पे अगर हम देखें, बट अगर हम बात करें Team India के परफॉर्मेंस की, South Africa की भी सेम, South Africa का भी स्क्वाड जो है वो देख लेते हैं। Janneman Malan, Quinton de Kock, Temba Bavuma तीन पे आए, मार्करम, Klaasen बहुत ही अच्छा रहा। बट अगर हम सबसे पहले अगर हम देखें South Africa की बैटिंग को, तो South Africa ने जो है वो स्टार्टिंग में थोड़ा सा वो जो है वो स्ट्रगल किया, क्योंकि मैच का माहौल जो है वो ऑलमोस्ट इंग्लैंड जैसा बना हुआ था और इंग्लैंड ऐसे लग रहा था कि जैसे इंग्लैंड में मैच हो रहा हो, क्योंकि बॉल दोनों तरफ जो है वो लहरा रही थी। सिराज जो है वो स्क्रैम्बल स्कीम जो है वो बॉलिंग कर रहे थे, तो वहाँ पे और उनको मदद भी पिच से भी मिल रही थी, तो काफ़ी ज़्यादा जो है वो मैच स्टार्टिंग में अच्छा था, इंडिया के फेवर में था। पहले आठ सात आठ ओवर में जो है रन्स बहुत कम आए थे, बट अगर हम ओवरऑल देखें तो मैच जो है वो उसके बाद जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो अच्छा जो है वो बना के ले गए। तो क्विंटन डिकॉक ने बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगलिंग फेस जो है वो निकाला वहाँ पे, अड़तालीस और चौवन दिखने में स्ट्राइक रेट कम लग सकता है या फिर लग सकता है कि वो उन्होंने जो है एक भी छक्का नहीं मारा, सिर्फ पाँच चौके मारे हैं। बट अगर हम देखें तो उन्होंने जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो अच्छी, जहाँ पे टीम को ज़रूरत थी वहाँ पे उन्होंने विकेट जो है वो स्टार्टिंग में नहीं गिरने दी। यानेमन मलान भी काफ़ी अच्छा खेले, उन्होंने भी काफ़ी स्ट्रगलिंग फेस निकाला, बट जब कैश करने का मौका था वो इतना नहीं कर पाए। अगर उसके बाद मैं देखूँ, अगर मैं उसके बाद देखूँ तो हेनरिक Klaasen, ऑनरी Klaasen और अगर उसके बाद मैं देखूँ तो ऑनरिक Klaasen और डेविड Miller जो हैं इन्होंने काफ़ी अच्छा खेला, इनके कैच भी छूटे जो कि मैं हम करेंगे बाद में डिस्कस इंडिया की फील्डिंग के लिए। बट वहाँ पे जो है उन्होंने काफ़ी अच्छे रन जो है वो बनाए, वो दोनों आउट ही नहीं हुए। टीम को जो है वो लास्ट के जो है वो दस बारह ओवर्स में जो है वो विकेट ही नहीं मिली। तो अगर मैं बात करूँ South Africa की बैटिंग के साथ साथ अगर इंडिया की बॉलिंग की, तो इंडिया की बॉलिंग अगर हम देखें तो Shardul Thakur ही है एक ऐसे बॉलर जो कि काफ़ी ज़्यादा जिनके जो है वो अगर हम देखें तो रन्स अगर उनके नंबर्स जो हैं वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। अगर उसके अलावा अगर हम देखें तो Shardul Thakur ने भी जो इतना ज़्यादा Shardul Thakur के अलावा जो है वो इतना ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट अगर हम देखें तो जैसे कि मोहम्मद सिराज और आवेश खान ने स्टार्टिंग में बॉलिंग की थी, उसके बाद जो है वो लास्ट में अगर आप देखेंगे तो उनके रन्स भी एक है तो सिक्स की इकॉनमी से ही, बट ज़्यादा है। बट अब रवि बिश्नोई का बिल्कुल भी दिन नहीं रहा। रवि बिश्नोई ने ज़रूर आउट किया है क्विंटन डिकॉक को, बट उसके अलावा अगर हम देखें तो उनका दिन जो है वो आज इतना अच्छा नहीं रहा। दूसरी तरफ अगर बात करें Kuldeep Yadav की, तो Kuldeep Yadav ने जो है वो ऑलमोस्ट जो है वो जैसे उन्होंने 2019 में बाबर आजम को आउट किया था वैसी सिमिलर बॉल जो है वो उन्होंने प्रोड्यूस की और बहुत ही अच्छे अच्छी बॉल पे जो है उन्होंने एडन मार्करम को आउट किया। मार्करम आज रन नहीं बना पाए, बट जिस हिसाब से वो पांच बॉलें जो खिलाई थी वहाँ पे उनको जिस हिसाब से पांच बॉलें उनको खिलाई थी Kuldeep Yadav ने, तो वो बॉल्स जो है मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा जो है वहाँ पे जो है उन्होंने पुराने Kuldeep Yadav जैसे हमें लग रहा था जो एक अपनी प्राइम में बॉलिंग करते थे, तो वैसे बॉलिंग करते हुए जो है वो Kuldeep Yadav हमें नज़र आए। तो बहुत ही ब्रिलियंट रहा, उनकी बॉल्स आज काफ़ी ज़्यादा अच्छी की थी, बट एक जो उनकी कमज़ोरी है कि उनको दूसरी साइड से भी साथ चाहिए होता है और इफेक्टिव लेके आने के लिए, वो उनको नहीं मिला। बट अगर हम देखें उनकी इस इंडिविजुअल परफॉर्मेंस तो वो काफ़ी ज़्यादा जो है फिर भी काफ़ी हद तक अच्छी रही। आ, अगर हम बात करें देन इंडिया की बैटिंग की, South Africa ये डिस्कस करने से पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि इंडिया की फील्डिंग स्टैंडर्ड जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो गिर चुके हैं। जिस हिसाब से Team India कैच ड्रॉप कर रही है और सिंगल्स जो डब, डबल्स को जो वो है वो कन्वर्ट होने दे रही हैं, मुझे लगता है कि Team India के लिए ये जो है वो काफ़ी ज़्यादा कंसर्न है, क्योंकि आज रेलेवेंटली जो है वो यंग टीम जो है वो इंडिया की खेल रही थी। थोड़ा सा हम कह सकते हैं जैसे ईशान किशन विकेट कीपर हैं, तो और चीज़ें भी जो है वो फैक्टर्स जो होते हैं वो देखने लायक रहेंगे। बट Team India जो है मुझे लगता है कि ये चीज़ जो है Team India को देखना पड़ेगा क्योंकि बाकी टीम्स के लेवल्स अगर हम जिनके साथ कम्पीट करना जा करने जा रहे हैं या फिर जहाँ पे हम खेल रहे हैं वहाँ पे दूसरी टीम्स जो हैं वो क्या लेवल ऑफ डिस्प्ले कर रही हैं इंटरनेशनल लेवल का। तो बस ये है कि ये जो प्लेयर्स जो खेल रहे हैं वो इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर्स नहीं लगते हैं, ये जो है एक दिक्कत जो है वो लग रही है। क्योंकि अगर वो एक इंटरनेशनल लेवल की कोई तरह के जैसे एक प्लेयर जो जिस हिसाब से इंटेंट दिखता है अगर वो ये दिखाएं तो मुझे लगता है कि वो जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो सकता है। अगर हम बात करें इंडिया की बैटिंग की तो इंडिया की शुरुआत जो है वो शुभमन गिल बहुत जल्दी चले गए, देन शिखर धवन भी टिकने की कोशिश कर रहे थे, वो टिक नहीं पाए। ऋतुराज गायकवाड़ ने काफ़ी लंबा फेज निकाला। वहाँ पे अगर हम देखें तो रबाडा और रबाडा और एनगीडी की जो है वो बॉलिंग वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त हो रही थी। जिस हिसाब से वो हिट द डेक बॉलर टप्पे से बॉल जो है वो उठा रहे थे, वो जो है उन्होंने वहाँ पे जो फेस निकाला, मुझे लगता है कि यहाँ पे वो कैश जो है वो नहीं कर पाए। ईशान किशन भी, उन्होंने भी काफ़ी टिकने की कोशिश की बट वो रन्स नहीं बना पाए। Shreyas Iyer ने शानदार पचास बनाए, शुरुआत में थोड़े स्लो थे बट उन्होंने बाद में जो है वो अच्छा कवर अप किया। बट अगर वो मैच जो है वो आ, मुझे लगता है कि थोड़ी सी जल्दी करके जब एनगिडी को वो मारने गए, बट अगर हम उसके अलावा देखें तो वहाँ पे Shreyas Iyer ने जो है वो एक तरह से जिस हिसाब से एक मिडिल ऑर्डर बैट्समैन इनिंग्स बनाता है, फेस करता है, वो थोड़ी सी मुझे लगता है कि थोड़ी सी जल्दी कर गए। बट अगर वो थोड़ा सा डीप लेके जाने की कोशिश करते जैसे कि sanju samson या Shardul Thakur ने किया, तो मे बी इंडिया जो है वो ये जो नौ रन का फासला जो है वो कम कर देता। अगर उसके बाद बात करें sanju samson की, तो sanju samson ने बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंट इनिंग खेली है। आ, मैंने ट्वीट भी किया था, आप मुझे C A underscore Aakash Verma पे जाके फॉलो कर सकते हैं ट्विटर पे, आ, कि sanju samson ने जो है वो थर्टी नाइन्थ ओवर में जो है वो मिसकैलकुलेट कर लिया, वो डबल। उनको लगा कि आवेश खान जो है वो अगर वो एक तो छक्के मार दे तो वो लास्ट ओवर के लिए एनर्जी जो है वो sanju samson जो है वो अपने पास रख सकते हैं। तो मुझे लगता है कि वो थोड़ा सा मिसकैलकुलेट कर गए। अगर वो वही अगर वो ये दो तीन बॉल्स में एक दो चौका मार के अगर एक सिंगल ले जाते, देखिए इंडिया ने हारना था तो वो इफ़ एंड बट्स जो वो जो है वो उसके अकॉर्डिंग तो हर रिजल्ट जो है वो इंडिया के फेवर में आ जाएगा कि अगर हम ये कहें कि इफ़ या बट्स, बट फिर भी अगर एक गेम सेंस की बात करें तो मुझे लगता है कि वहाँ पे मिसकैलकुलेशन जो है वो sanju samson से होगी। बट अगर हम ओवरऑल देखें तो जैसे शुरुआत में शम्सी को आके अटैक कर देना, शम्सी का पूरा दिन ही उस शॉट के बाद जो है वो ख़राब होता गया, जैसे ही उन्होंने छक्का लगाया उसके बाद जो है वो लास्ट में डेथ ओवर में तीस रन हो, होने के बावजूद भी शम्सी को ये फील करवा देना कि येस अभी भी मैच जो है वो इंडिया का है। मुझे लगता है कि sanju samson ने जो है आज अपने क्रेडिट में जो है वो काफ़ी पॉजिटिव चीज़ें जो की हैं। नेगेटिव सिर्फ एक ही चीज़ मुझे लगी कि वहाँ पे थोड़ा सा मिसकैलकुलेट जो है वो करके, बट कई बार आप ग्राउंड में होते हैं तो वहाँ पे आपको लगता है कि येस दूसरी टीम को आप कैसे डिसीव कर सकते हैं, तो उस अकॉर्डिंगली जो है आप ये इसी इस तरह का मिसकैलकुलेशन पॉसिबल है। देन बात करें Lord Thakur की, Lord Thakur जैसे कि बॉलिंग में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त थे, वैसे ही उन्होंने जो है वो बैटिंग में भी ज़बरदस्ती दिखाई।
ज़बरदस्त जो है वो इंटेंट दिखाया। ये बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंट जो है वो मुझे लगता है कि खेल सकते थे। बहुत ही ज़्यादा जो अगर वो उन्होंने जिस हिसाब से रबाडा या फिर एनगीडी जो टॉप क्लास बॉलर थे उनको अटैक किया, शमसी या फिर वहाँ पे अगर हम देखें तो उन्होंने जिस हिसाब से उन्होंने साउथ अफ्रीका बॉलर्स को अटैक किया है, काउंटर अटैक किया है, मुझे लगता है कि वो एक नंबर आठ के बैट्समैन से जो है वो बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंट इनिंग्स थी। उन्होंने अपनी तरफ से जो है वो हंड्रेड परसेंट दिया टीम के लिए जो है वो बहुत ही ज़्यादा। अगर हम देखें उनके तैंतीस रन जो है वो दिखने में आपको इकतीस बॉल में रख सकते हैं, बट जहाँ पे बीच में जो तेज़ बॉल अच्छी बॉलिंग हो रही थी वहाँ पर जो है देन माफ़ कीजिएगा, वहाँ पे जो है वो Team India ने Team India के लिए उन्होंने अच्छी परफॉर्मेंस जो है वो दी है। थोड़ा सा एक दो बॉल इधर उधर थे बट उन्होंने अपनी परफॉर्मेंस जो है वो बहुत ही अच्छी दी। अगर मैं बात करूँ साउथ अफ्रीका की बॉलिंग की तो साउथ अफ्रीका की बॉलिंग में आ, देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो है वो महंगे रहे हैं तबरेज़ शमसी। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो सभी बॉलर जो हैं जैसे केशव महाराज ने बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंट ओवर्स निकाले हैं। आ, उसके अलावा रबाडा, पार्नेल, वो सारे जो है वो हिट द डेक बॉलर, उन्होंने जिस हिसाब से टाइमली जो है वो विकेट्स ली हैं, टाइमली विकेट्स लेने के साथ साथ उन्होंने जो है वो बॉलिंग बहुत ज़्यादा अच्छी की है। डॉट बॉल्स जो है वो आई थिंक उन्होंने एक सौ तीस के आसपास जो है इंडिया ने डॉट बॉल्स खेली हैं चालीस ओवर के मैच में। तो अगर आप दो सौ चालीस में से फिफ्टी परसेंट बॉल जो है वो डॉट बॉल से ज़्यादा खेल दें, साउथ अफ्रीका ने भी खेली है, बट अगर हम देखें तो इंडिया ने जिस हिसाब से चेजिंग में आपको जब पता है कि थोड़ा सा है वो हल्का से हल्के से इंटेंट का जो है अगर पॉइंट टू परसेंट का जो है वो इंटेंट अगर पॉजिटिव रखते हैं तो Team India जो है मैच बना सकती थी। ओवरऑल Team India का बैलेंस जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं था सिलेक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर uh, यहाँ पे हमारे पास नंबर सात आठ अगर एक भी और बैटर होता, क्योंकि अगर हम देखें तो Shardul Thakur के बाद जो है वो बैटिंग बिल्कुल ख़त्म थी। uh, वहाँ पे क्रेडिट तो एनगीडी को भी जाता है कि उन्होंने स्लोअर बहुत अच्छा डाला बॉल, बट अगर हम वैसे बात करें तो Team India के लिए माफ़ कीजिएगा, अगर हम वैसे बात करें तो उन्होंने जो आ, इंडिया के पास जो बैटर्स जो एक सिंगल लेके, देखिए जब आपके पास sanju samson खड़े हैं, Shardul Thakur आउट हो गए हैं, हमें एज अ आपका, क्योंकि देखिए आप अपने दम पे मैच नहीं जिता सकते हैं। आप अगर एक चौका मारते हैं उसके बाद आप तीन बॉल जो है वो डॉट बॉल करने के चांसेस जो हैं, जो कि हमने देख हमें देखने को मिला आवेश खान के साथ। आ, आप मारने को एक छक्का लंबा मार सकते हैं बट उसके बाद आप तीन डॉट बॉल्स करवा सकते हैं, जहां पे आप ऑपोजिशन को जो है वो एक अच्छा चांस दे रहे हैं, क्योंकि एक आधी मिस हिट जो है वो दूसरा कैप्टन अलाउ कर सकता है। बट अगर आप वहीं पर अगर आप गेम सेंस दिखा के एक सिंगल ले लें, वहाँ पर चार बॉल अगर वो आप अपने एक सेट बैट्समैन को दें तो वो सेट बैट्समैन अगर दो चौके मार के आ, मारता है तो वो आपके लिए आठ रन प्लस आपका एक सिंगल नौ रन, तो आपके छः रन से ज़्यादा नौ रन जो है वो एक तो टीम को कॉन्फिडेंस देती हैं और आपके एक सेट बैटर को जो है वो एक एडवांटेजेस पोजीशन में लेके जाती है जहाँ पे दूसरे कैप्टन को जो है अपनी प्लान को चेंज करना पड़ता है, जहाँ पे बॉलर को जो है अपनी लाइन लेंथ में वेरिएशन करना पड़ता है, फील्ड ऊपर लेके आनी पड़ पड़ती है कि सिंगल ना ले ले लास्ट बॉल पे। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जहाँ पे आपको एक एक्स्ट्रा चार पाँच रन जो है वो मिलते हैं, जहाँ से आप जो है वो मैच को जो है अपनी तरफ जो है वो पुल करते हैं। थोड़ा सा अगर हम बाकी टीम्स के पास देखें तो वहाँ पे एक नेचुरल इंटेंट वाले जो हैं वो नीचे वाले बैटर्स होते हैं, जहाँ पे वो विकेट्स नहीं देते, एक नंबर एक, नंबर दो जो है वो सिंगल डबल जो है वो लेके दूसरे बैटर को जो है वो स्ट्राइक बहुत इजीली दे देते हैं, जो कि इंडिया को मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में प्रोड्यूस करने के लिए देखते रहना चाहिए। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो में।